ऩो कि नमस्कार आप देखरें प्रुठीन ियूज भठिंडा में धार्मीक कारेकरम का आयोजन किया गया यहां कारेकरम एक विशाल रत्यात्रा के रूब में किया गया जिसमें एक विशाल रत्यात्रा जो बंगलेवाली धर्मसाला से लेकर चापदा पैलस तक यानि भटिंडा में ये जो रथ यात्रा है निकाली गई और इसमें इनकी अगवाई परंपुजेश्री अनिरुदा चारियाजी महाराजरी वरंदावन धाम वालों की तरफ से अगवाई की गई इसमें सैंकडों की संख्या में सधालों ने समिलिती गी इसमें 101 कलस महिलाओं के सर पर रखकर इस रथ यात्रा में हिस्सा लिया गया और बड़ी ही श्रधा पूर्वक इस रथ यात्रा को मुकमल किया गया यह रथ यात्रा के बाद बटिंडा में आयोजन किया जाने वाला जो कारे करम है जिसमें 12 सितंबर दिन रवी बार यानि आज से यह कारे करम शुरू हो जाएगा और यह कारे करम 17 सितंबर 2021 दिन शुकरवार तक आयोजित किया जाएगा इसका समय शाम 6 बजे से लेकर रातर जाएगा जिसमें श्री मत भागवत कीता की कथा का पावन परसंग किया जाएगा जिसका पावन परसंग परंहुजसकों पूजै शिरी अनुरुदधाचार्यती महराज जिसमें उन्होंने आपपील की है कि जादा से जादा सरथालू समय पहुंचकर इस कथा का अननद ले सबी भडेंडा वासियाएं छेत्र वासियाएं भागवजी का रस्पान करें भागवजी धर्म का प्रचार करने का एक मात्र इसकली काल में साधन है भक्ती का ज्यान का रुवईरागय का इसमें निरूपन है श्रवन करने यह मातर से प्रांई का कल्याना होता है। और की से युवाओं को राह मिलेगी और कैसे युवाओं को धार्म से जुड़ना यह यह सब मांर व से नहीं होंगे। आज 12 तारिक से लेके 18 तारिक तक भागवाजी चलेंगे साथ दिवसी चावड़ा पैलिस भटेंड़ा साथ दिन की कछा में यही काम होगा कि किस प्रकार क्रोध पर नियंद्रन करें किस प्रकार लोग पर नियंद्रन करें और किस प्रकार भक्ती बढ़ाएं किस प्रकार जीवन जीएं लोग कैसे सबा रहें पर लोग कैसे सबा रहें इस पर ही साथ दिन डिसकस होगा नियंद्रन करें किस प्रकार करी सबाएं